दोस्तों, आपका स्वागत है stock and index trading channel पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। Nifty और Bank Nifty के ऊपर अगले वीक का हमारा व्यू शेयर करने से पहले चलो जानते हैं हमने पिछले दो वीक से जो स्टॉक्स आपको बताए हैं उनका परफॉर्मेंस कैसा रहा है। हमने 17 मई को आरती ड्रग्स के ऊपर एक वीडियो बनाया था और वो वीडियो में आपको बोला था ये एक पोजिशनल ट्रेड है और लॉन्ग टर्म के लिए भी ये एक अच्छा इन्वेस्टमेंट है। उसके लिए हमने आपको बताया था कि आपको स्टॉप लॉस फॉलो करना है 680 का और आपका टारगेट होगा 1010 का। 18 मई को जब मार्केट ओपन हुआ तो स्टॉक तुरंत नीचे आया और दूसरे दिन भी उसके स्टॉक फिर से नीचे आया और लो बनाया 760 का। हमने आपको बोला था 680 का स्टॉप लॉस रखे। दोस्तों, वहाँ से जो स्टॉक घूमा वहाँ से स्टॉक तुरंत 1020 तक ऊपर चला गया और ये रैली के अंदर आरती ड्रग्स ने हाई लगाया 1030 का, यानी कि हमने जो 17 मई को आरती ड्रग्स का टारगेट दिया था 1010 का, वो पूरा हो गया। यहाँ पे ये पोजिशनल ट्रेड ख़त्म होता है। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो आप आरती ड्रग्स को कहीं पे भी खरीद सकते हैं, लेकिन आपका लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉप लॉस 680 पे होगा, इतना ध्यान रखें। 23 मई को जो हमने वीडियो अपलोड किया था उसके अंदर हमने आपको सिप्ला पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए सजेस्ट किया था। हमने आपको बताया था कि 685 का उसका टारगेट है और आपको स्टॉप लॉस रखना है 615 का। 26 मई को सिप्ला ने लो बनाया था 624 का और वहाँ से सिप्ला ऊपर गया 670 तक। उसी वीडियो में हमने आपको दूसरा स्टॉक सजेस्ट किया था कैडिला हेल्थ केयर का। हमने आपको बताया था कि कैडिला का टारगेट है 360 का और स्टॉप लॉस है 335 का। 28 मई को कैडिला ने लो बनाया 333.50 का और वहाँ से फिर कैडिला ऊपर चला गया और हाई बनाया 368 का। उसी वीडियो में हमने आपको तीसरा स्टॉक सजेस्ट किया था ग्लेनमार्क फार्मा का। उसके अंदर हमने आपको बताया था कि ग्लेनमार्क फार्मा 390 तक ऊपर जा सकता है और उसके लिए आपको स्टॉप लॉस रखना है 335 का। 28 मई को ग्लेनमार्क फार्मा ने लो लगाया था 341 का और उसके बाद उसने हाई बनाया 414 का। उसी वीडियो में चौथा स्टॉक जो हमने आपको बताया था वो था सन फार्मा। सन फार्मा का आपको स्टॉप लॉस दिया था 455 का और टारगेट दिया था 505 का। जैसे कि आप देख सकते हैं 27 मई के दिन सन फार्मा 443 पे बंद हुआ था, लेकिन वहाँ से वो तुरंत रिकवर होकर 511 तक चला गया।
यानी कि पिछले दो वीक में हमने जितने भी स्टॉक्स आपको बताए हैं उन्होंने अपने टारगेट हासिल कर लिए हैं। बस सन फार्मा एक ऐसा स्टॉक था जिसके अंदर हमने जो स्टॉप लॉस बताया था उसके अंदर वह बंद हुआ था, लेकिन फिर भी उसने ऊपर जाके अपना टारगेट हासिल कर लिया। दोस्तों, इसीलिए हम जो ये वीडियो में स्टॉक्स बताते हैं उनके अंदर ध्यान रखें, इसमें अच्छा खासा पैसा आपका बन सकता है। चलो अब जानते हैं Nifty के बारे में पिछले शनिवार के वीडियो में हमने आपको क्या बताया था और Nifty ने ये वीक कैसे परफॉर्म किया। को आप ध्यान से सुने क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। Nifty के डेली चार्ट पर एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है। दोस्तों, इसे हम कप एंड होल्डर पैटर्न की तरह भी देख सकते हैं। आप इसे असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न कहो या फिर कप एंड होल्डर पैटर्न कहो। अगर Nifty इसका ब्रेकआउट देता है तो Nifty का टारगेट आ रहा है 11,700 का। दोस्तों, इसका मतलब ये कतई नहीं है कि Nifty अगर इसका ब्रेकआउट देता है तो Nifty तुरंत 11,700 तक जाएगा। Nifty को 11,700 पे जाने के लिए बहुत सारे महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस को तोड़ना पड़ेगा। लेकिन अगर Nifty इसका ब्रेकआउट देता है तो Nifty के लिए ये पहला संकेत होगा कि वो बुल मार्केट में चली जा रही है। चलो अब हम हिस्ट्री में जाके चेक करते हैं जब भी ऐसे पैटर्न के ब्रेकआउट्स आते हैं तो क्या होता है। जैसे कि आप देख सकते हो 2015 में Nifty में एक गिरावट की शुरुआत हुई और वो गिरावट फरवरी 2016 तक चली। उसके बाद Nifty ने एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर काम किया और ये रेक्टेंगल पैटर्न का ब्रेकआउट Nifty ने गैप से दिया। और दोस्तों, आप देख सकते हो जैसे ही Nifty ने इसका ब्रेकआउट गैप से दिया, Nifty में एक बड़ा ट्रेंड आ गया, वो भी ऊपरी तरफ का। 2017 में भी Nifty में एक बड़ी गिरावट आई। उसके बाद Nifty ने एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर काम किया और ये रेक्टेंगल पैटर्न का ब्रेकआउट Nifty ने गैप से दिया। और जैसे कि आप देख सकते हो ये ब्रेकआउट के बाद Nifty में एक बड़े अपट्रेंड की शुरुआत हुई। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा Nifty के अंदर जब भी एक बड़ी गिरावट आती है तो Nifty उसके बाद एक पैटर्न के अंदर काम करता है और जब भी Nifty ये पैटर्न का ब्रेकआउट गैप से देता है तो Nifty में एक बुल मार्केट की शुरुआत होती है। तो दोस्तों, अगर Nifty ये जो डेली चार्ट पर असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न या फिर कप एंड होल्डर पैटर्न बना है इसका ब्रेकआउट गैप से देता है तो पूरे पूरे चांसेस है कि Nifty में एक बुल मार्केट की शुरुआत हो सकती है। लेकिन जैसे कि हमने बताया, इसका मतलब ये कतई नहीं है कि Nifty तुरंत 11,700 तक जाएगा या फिर अपने पुराने हाई के पास वापस जाएगा।
हमारा बड़ा व्यू इतना ही है कि Nifty अगर 9600 के ऊपर एक गैप से ब्रेकआउट देता है तो Nifty पॉसिबली एक बुल मार्केट के अंदर एंटर हो सकता है। चलो अब आने वाले दिनों के लिए हमारा Nifty के ऊपर क्या व्यू है जानते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, पिछले शुक्रवार को भी Nifty 9600 के पास बंद हुआ। आप देख सकते हैं 9600 चार बार Nifty के लिए बड़े रेजिस्टेंस का काम किया है। अगर Nifty ये 9600 के ऊपर खुल के टिकना शुरू करता है तो Nifty में एक वैलिड ब्रेकआउट आएगा और 9600 जो Nifty के लिए सबसे बड़े रेजिस्टेंस का काम कर रहा था वो Nifty के लिए सबसे बड़ा सपोर्ट बन जाएगा। जैसे कि पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि Nifty एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है, जिसका ऊपरी स्तर है 9600 और नीचे का स्तर है 8800। मतलब Nifty 800 पॉइंट की रेंज में पिछले दो महीने से काम कर रहा है। अगर Nifty ये पैटर्न का ब्रेकआउट देता है तो Nifty 10,400 तक ऊपर जा सकता है। हमने जो ये वीडियो में हमारा Nifty के ऊपर व्यू शेयर किया है उसका सारांश ये है कि Nifty अगर 9600 के ऊपर बंद होना शुरू करता है तो 9600 Nifty के लिए सबसे बड़े सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि 9600 Nifty के लिए अब तक सबसे बड़े रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो जैसे ही ये टूटेगा ये Nifty के लिए सबसे बड़ा सपोर्ट बन जाएगा और Nifty 10,400 तक डेफिनेटली जाएगा। दोस्तों, जैसे कि आपने सुना वो वीडियो के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया था 9600 एक बहुत ही महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है और अगर Nifty इसे तोड़ता है और इसके ऊपर बंद होना शुरू करता है तो ये Nifty के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट बन जाएगा। और पिछले वीक जैसे कि आपने देखा Nifty ने ये 9600 को गैप से ओपन होके तोड़ा है और ये गैप अब तक भरा नहीं है और Nifty 10,150 तक ऊपर आ चुका है। आगे जाके 9600 Nifty के लिए सबसे महत्वपूर्ण सपोर्ट होगा। उसी तरह से आपने सुना वो वीडियो के अंदर हमने बताया था कि Nifty जब भी एक बड़ी गिरावट के बाद एक पैटर्न के अंदर काम करता है और वो पैटर्न का ब्रेकआउट अगर Nifty गैप से देता है तो वो एक बुल मार्केट की शुरुआत हो सकती है। और हमने आपको वो वीडियो के अंदर दो एग्जाम्पल भी बताए हैं। तो दोस्तों, इसके ऊपर भी ध्यान रखें, क्योंकि ये जो ब्रेकआउट रेक्टेंगल पैटर्न का या फिर कप एंड होल्डर पैटर्न का आया है, इसका टारगेट बहुत ही बड़ा है।
उसी वीडियो में हमने आपको बताया था कि Nifty एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है और Nifty का रेंज ये 800 पॉइंट का है, जो दो महीने से Nifty ये रेंज के अंदर काम कर रहा है। अगर Nifty इसका ब्रेकआउट गैप से देता है तो Nifty डेफिनेटली 10,400 तक ऊपर जाएगा। ये उस वीडियो में हमने आपको क्लियरली बताया है। और जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे ही Nifty ने ये रेक्टेंगल पैटर्न का ब्रेकआउट गैप से दिया, Nifty कितना ऊपर आ चुका है और उसके बाद करेक्शन भी नहीं आया है। और पूरे पूरे चांसेस है कि अगले वीक Nifty 10,400 को टच कर लेगा। इसीलिए हम कहते हैं वीडियो को पूरा देखा करें और जो जानकारी हम आपको वीडियो में देते हैं उसे समझ कर लिया करें। इसीलिए हमारे चैनल से जुड़े भी रहे और दूसरों को भी सजेस्ट करें कि हमारे चैनल से जुड़े ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। चलो अब जानते हैं Nifty और कितना ऊपर जा सकता है। जैसे कि पिछले वीक आपने देखा, Nifty ने जैसे ही 9600 का ब्रेकआउट गैप से दिया, Nifty 10150 तक ऊपर आ गया और उसमें कोई भी करेक्शन नहीं आया और ये मोमेंटम अगले वीक भी जारी रह सकता है, जिसके अंदर Nifty 10400 तक कोई भी करेक्शन किए बिना आसानी से जा सकता है। तो दोस्तों, आपके मन में ये सवाल आना लाजमी है कि 10,400 का टारगेट हासिल करने के बाद Nifty और कितना ऊपर जा सकता है। चलो अब पता करते हैं Nifty 10,400 का टारगेट हासिल करने के बाद कितना ऊपर और जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, डेली चार्ट पर Nifty का 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है 10,580 पे। उसी तरह से Nifty जो 12,430 से नीचे गिरकर 7,510 तक आया, उसका 61.8 परसेंट रिट्रेसमेंट का लेवल भी 10,550 पे है। दोस्तों, फिबोनाची का 61.8 परसेंट रिट्रेसमेंट और 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज दोनों ही महत्वपूर्ण इंडिकेटर्स है कि यहाँ पे Nifty थम सकता है। मतलब Nifty को सबसे बड़ा रेजिस्टेंस अभी जो है वो 10,550 से 10,580 के बीच में है। मतलब 9,600 से जो ये रैली स्टार्ट हुई है उसका अंत 10,550 से 10,580 के बीच में हो सकता है। तो आप अपने प्रॉफिट उस हिसाब से बुक करना शुरू कर दे। मैं ये कतई नहीं बोल रहा हूँ कि Nifty और ऊपर नहीं जाएगा, लेकिन इतनी बड़ी रैली के बाद Nifty में एक कंसोलिडेशन या फिर गिरावट आना लाजमी है। दोस्तों, मुझे लगता है 10,580 का टारगेट हासिल करने के बाद Nifty एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर सकता है, यानी कि Nifty साइडवेज हो सकता है और वो रेंज हो सकती है 10,700 से 9,700 के बीच में।
जैसे कि आपने देखा था, जब Nifty ने 8800 से लेकर 9100 तक का एरिया को तोड़ा था, उसके बाद Nifty एक रेक्टेंगल पैटर्न के अंदर दो महीने तक काम किया था, जिसका ब्रेकआउट Nifty ने ये पिछले वीक ही सोमवार को दिया है। उसी तरह से इतनी बड़ी रैली के बाद अब Nifty एक कंसोलिडेशन मोड में जा सकता है, जहाँ पे उसका रेंज होगा 10,700 से 9,700 के बीच में। चलो अब आने वाले वीक के लिए Nifty का सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पे है पता करते हैं। Nifty का पहला सपोर्ट होगा 10,040 पे, Nifty का दूसरा सपोर्ट होगा 9,940 पे, Nifty का पहला रेजिस्टेंस होगा 10,350 पे और Nifty का दूसरा रेजिस्टेंस होगा 10,580 से 10,550 के बीच में। चलो अब जानते हैं Bank Nifty के बारे में। दोस्तों, उससे पहले हमने आपको Bank Nifty के बारे में पिछले वीडियो में क्या बताया था वो सुन लेते हैं। Nifty बैंक अभी अपने 20 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर भी आ चुका है। Nifty बैंक का 20 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है 18,800 पे। इसीलिए Nifty बैंक का अब अगला टारगेट होगा उसका 50 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जो कि है 20,570 पे। तो दोस्तों, जैसे कि आपने सुना, वो वीडियो के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया था कि Bank Nifty 20 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर बंद हुआ है और Bank Nifty का अगला टारगेट उसका 50 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, जो कि है 20,550 पे। जैसे कि आप देख सकते हैं, Bank Nifty अभी इक्कीस हज़ार चौंतीस पे बंद हुआ है, तो Bank Nifty ने वो भी टारगेट हासिल कर लिया है। इक्कीस हज़ार ये लेवल Bank Nifty के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं Bank Nifty ने यहाँ पे पाँच बार बड़े रेजिस्टेंस लिए हैं। अगर Bank Nifty इसके ऊपर टिकना शुरू करता है तो ये Bank Nifty के लिए सबसे पॉजिटिव कारण होगा ऊपर जाने का। Bank Nifty अभी उसके 50 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर बंद हो चुका है। 50 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है 20,570 पे, तो अब Bank Nifty का अगला टारगेट होगा 23,050 पे, जो कि Bank Nifty का 100 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। आने वाले वीक के लिए Bank Nifty का सबसे पहला रेजिस्टेंस होगा 21,600 पे। आने वाले दिनों के लिए Bank Nifty का दूसरा सबसे बड़ा रेजिस्टेंस होगा 22,000 पे। आने वाले वीक के लिए Bank Nifty का सबसे महत्वपूर्ण सपोर्ट होगा 20,500 के ऊपर। चलो दोस्तों, अब वो स्टॉक जानते हैं वो हमने अगले हफ्ते के लिए पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए सिलेक्ट किए हैं। सबसे पहला स्टॉक है सीमेंस इंडिया।
दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, जो कैंडल हमने आपको एरो से दिखाई है उसके अंदर सीमेंस इंडिया के स्टॉक ने अगले ती, उसके तीन दिन बिताए और अब चौथे दिन सीमेंस इंडिया ने इसका ब्रेकआउट दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये ब्रेकआउट को वॉल्यूम का भी सपोर्ट है। अगर आप सीमेंस इंडिया के अंदर पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आपको स्टॉप लॉस फॉलो करना है 1100 का और आपका टारगेट होगा 1250 का। अगला स्टॉक है अंबुजा सीमेंट। जैसे कि आप देख सकते हैं, अंबुजा सीमेंट ने उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास अच्छा खासा टाइम बिताया है। लगभग 15 कैंडल्स 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास बनी है, यानी कि अंबुजा सीमेंट ने उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास अच्छा खासा कंसोलिडेशन किया है और उसका ब्रेकआउट यानी कि 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट अंबुजा सीमेंट ने कल शुक्रवार को दिया। अगर आप अंबुजा सीमेंट के अंदर पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आपको स्टॉप लॉस फॉलो करना है एक सौ बयासी का और आपका टारगेट होगा 217 का। अगला स्टॉक है मैरिको। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैरिको ने एक बड़ी कैंडल से उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट दिया था और उसके बाद धीरे धीरे स्टॉक नीचे आ रहा है। ये जो ब्रेकआउट मैरिको ने उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर दिया था, उसको वॉल्यूम का भी सपोर्ट है। अगर आप मैरिको के अंदर पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आपका स्टॉप लॉस होगा 317 पे और आपका टारगेट होगा तीन सौ इक्यावन पे। चौथा और आखिरी स्टॉक है आईटीसी। जैसे कि आप देख सकते हो, आईटीसी ने उसके 100 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का एक बड़ी कैंडल से ब्रेकआउट दिया था। ये ब्रेकआउट देने के बाद आईटीसी ने उसके 100 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर अच्छा खासा कंसोलिडेशन किया। अगर आप आईटीसी के अंदर पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आपका स्टॉप लॉस होगा 100 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो कि है एक सौ चौरानवे पे और आपका टारगेट होगा 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो कि है 214 पे। दोस्तों, तो ये था Nifty और Bank Nifty का एनालिसिस और आपके लिए पोजिशनल ट्रेडिंग स्टॉक्स। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। Thank you.